इस समय मेरे साथ है कमल जी और आप जानते ही हैं कि ईशा और अभिषेक दोनों के साथ इन्होंने काम किया है। ईशा की ऑन स्क्रीन मदर बनी थी हैं और कल जिस तरीके से करण जौहर ने ईशा के बारे में बातें की, कल कहीं बहुत सारे खुलासे हुए वीकेंड का बारे में कमल जी, तो आप इस पर क्या कहेंगी कि क्या ईशा को इतनी फटकार पड़ना सही था?
जी। हाँ, बिल्कुल। अब जरूरत आ पड़ी थी कि जितना वो बोलती जा रही थी एक के बाद एक के बाद झूठ, उनके ऊपर शायद अब टाइम आ गया था कि उन सबको नकारा जाए, उसकी सच्चाई सामने लाई जाए कि सच क्या है, झूठ क्या है, उसका खुलासा होना चाहिए था, क्योंकि हम लोग बहुत लास्ट में आ चुके हैं अब, तो अब नहीं तो कब।
हम्म हम्म।
तो ये होना बहुत जरूरी था।
हम्म हम्म। कुछ सवाल भी करण जौहर करते हुए नजर आए ईशा से, जो वो सोच समझ कर जवाब दे रही थी, जिसको लेकर बाद में समर्थ ने बोला कि तू इतना हमेशा श्योर थी कि काउंटडाउन पे मुझे उसने स्लैप किया था, थप्पड़ मारा था, तो इतना सोचने की जरूरत उस समय क्यों थी, तूने तुरंत हाँ क्यों नहीं बोला?
जी। क्योंकि जो सच होता है ना उसको मैनिपुलेट नहीं करना पड़ता।
हम्म।
सच जो मैंने बाहर बोला था, अब मेरी अभिषेक से तो कोई बात नहीं हुई, अभिषेक ने as it is word to word वही बात बोली। अब हम दोनों की तो बात नहीं हो पा रही, मैंने या उसको कुछ सिखाया हो या उसने मुझे कुछ बोला हो, जो चीज मैंने बोली थी वही सेम फ्रेम में अभिषेक ने बोली।
हम्म।
और जो झूठ होता है ना, वो एक बार बोलने के बाद दूसरी बार सोचना पड़ता है कि अच्छा मैंने तब क्या बोला था।
हाँ।
सच को सोचना नहीं पड़ता, सच हमेशा सच रहता है, उसको हम एज इट इज बोल देते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए शायद उसको सोचना पड़ रहा हो कि क्या बोला था, कैसे बोला था।
हम्म।
मैं तो पहले दिन से चिल्ला चिल्ला के हर इंटरव्यू में ये चीज बोल रही हूँ कि न्यू ईयर पार्टी में मैं साथ थी, ऐसा कुछ नहीं हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
हम्म हम्म।
तो फिर भी अगर वही चीज बार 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 आ रही थी तो कल उसका खुलासा हो गया।
हम्म। तो हुआ क्या था एग्जैक्टली फिर कमल जी? कुछ तो हुआ था।
एग्जैक्टली कुछ, हाँ, थोड़ी बहुत नोकझोंक हुई थी। अ, उस टाइम पे भी जि- जब नोकझोंक हुई थी, इनफैक्ट ईशा की मम्मी ऊपर पार्टी कर रही थी, जैसे इनके बीच में थोड़ी सी नोकझोंक हुई थी, मैं दोनों के साथ नीचे आ गई थी।
अच्छा।
दोनों के साथ पूरा टाइम मैं इनके साथ नीचे थी, दोनों को समझाया बुझाया, ऊपर आ गए। और काउंटडाउन के टाइम पे अभिषेक अपनी मम्मी को हैप्पी न्यू ईयर विश कर रहा था।
हाँ।
हाँ, उस टाइम पे वो अपनी मॉम से बात कर रहा था और उनको हैप्पी न्यू ईयर विश कर रहा था। और नोकझोंक हुई थी, मैं उसमें डिनाई नहीं करती, थोड़ा सा हुई थी कुछ चीजें जो अभिषेक को नहीं पसंद आ रही थी, वो वोकल है, वो बोल देता है, तो उस चीज को लेके। और मैं इमीडिएट साथ में गई, जब ये लोग नीचे उतरे, पार्टी हम ऊपर कर रहे थे, नीचे उतरे, मैं साथ में गई, मैं इन दोनों को समझा बुझा के ऊपर ले आई। इससे ज्यादा कुछ नहीं था। फिर हम लोग सब साथ में पार्टी में से बाहर निकले।
तो अगले दिन सेट पर जो उसके चेहरे पे निशान था वो क्यों था फिर?
ये हुआ।
ये तो बात है कि अगले दिन चेहरे पे निशान था, ये बात तो अभिषेक ने भी बोली।
हाँ, वो जो ईशा ने मुझे बताया, मैंने आज तक किसी इंटरव्यू में ये चीज नहीं बोली क्योंकि वो बहुत पर्सनल मैटर था उसका। ये बात ईशा ने खुद मुझे बताई है कि कल जो हुआ उस चीज को लेके मेरी मम्मी ने मुझे मारा और मेरा दरवाजे के हैंडल पे सर मुंह लगा और ये निशान है मुझे कल की।
ओ,
और ये उस टाइम पे सिर्फ मैं नहीं थी, मेरे साथ और भी मेरे को आर्टिस्ट उस रूम में थे जिन्होंने सबने ये बात सुनी। ये ईशा की खुद की वर्डिंग है कि उसकी मम ने उसे मारा था, ना कि अभिषेक ने।
ओके।